हेलो इस्ट्रेंट्स वेलकम बैक टू आट चैनल इस्टेडी बेंड क्लासिस दिस इस और मैंटर रोहित सैंगल आज हम देखने वाले हैं क्लास 10 का अगर मैं बोलूं कि यह एक्जाम में चप गया तो मेरे इसाब से यह चीज गलत नहीं है आज की जो वीडियो है आपको बोर्ड एक्जाम में नंबर पक्का दिलाने वाली है तो शुरू से लेकर एंड तक आपको चीजों को देखना है समझना है और बीज में मैं आपको बताऊंगा ट्रिक्स वो ट्रिक्स होंगी इन चीजों को बखो भी याग करने की हर दूसरे तीसे मिनिट में आपको थोड़ी वीडियो अगर लेंदी भी जाती है तो कीप आरे पाद डेटीस सॉल्ट क्या है सॉघं है अभी यह आपका देश का नमक ए ताटैनमक देश का नमक जो आप खाते हैं इसका जो चा कमिकल फ़र्मॉला है यह यह अन ए इसी और कॉण सा फ़र्मॉला है आने-सी और जिक है अवर यह निसका फर्मॉला हो गया इसका इसको जो बोला जाता है, इसको mainly बोला जाता है common salt के नाम से और इसका दूसरा एक और popular name है that is table salt, table salt, exam में कभी कभी table salt से भी पूछा जाता है चुकि मैंने आपको क्या बताया यह कौन सा नमक है जो आप खाते हो जो सब्जी में डलता है यह वो नमक है और आपने देखा होगा लोग मिल्ली खाना कहां पर बैठके घाते हैं डानियम टेबल पर और टेबल पर क्या रखा हो था छोटे से डिपे में नमक तो मैं इसको बो प्रशन होता है यह आता है ओवर दिस्सी अब बश्यू अपको सिम्पल सी प्रोस्स पर आपने सोचल में पढ़ा होगा हम साइड में जैसे फूर एक्जाम्पल सब्स्टादर प्रोडख्शन हम लेते हैं इंडिया से गुजराथ से कौस्टल इज्या है हम क्या करते हैं वह आप पर लगाते थे छोटे छोटे देव आएंगी पानी भरेगा वह पानी इवोपरेशन से उड़ जाएगा वोट रिमेंस सॉल्ट डैट इस नैचुरल सॉल्ट आप ऐसे भी सॉल्ट को बना सकते हैं कौनसी रेक्शन तरी नियूट्रिलाइजेशन रेक्शन याद करिए आ आपको सॉल्ट मिला था और पानी को आप इवोपरेशन तरा जाएज तिक और कुछ सॉल्ट आपको कहां से मिल जाते हैं फ्रॉम दी रॉक इनको कहता है मिनरल सॉल्ट और इसलिए मिनरल कराता है तो रॉक से भी मिलते हैं ये भी देखा होगा आपने एक ब्राउन कलर का न जाने में यूज हो रहा है चैमिकल रियक्शन में यूज हो रहा है समझ रहे हैं आप तो यह सो आई होप इतनी चीज के लिए होगी ना अब हम सबसे इंपॉर्टेंट चीज को डिस्कूर्ज करने वाले हैं जो की एक्जाम के लिए बहुत ही जादा इंपॉर्टेंट है इस परसल रिक्वेस्ट अगर आप अभी कहीं चाने का विचार कर रहा है तो इस वीडियो को देख के जाएएगा क्योंकि यहां से कुश्चन आ सकता है त इस सोडियम हाइड्रोकसाइड इसका केमिकल फार्मृला क्या है केमिकल फार्म्ला है एन-e-o-h जैस यह पुश्चन आ इसका रहे हैं आजिज ने जापटा है यहां तो पुश्चन आजिए ट्रॉमेड इन ऐन जारे और इससटा केमिकल आज और यहां तो पूश्चन आ ज और एक पुस्ता है common name, common name मतलब क्या है जिससे हम लोग जानते हैं, आप लोग जानते हैं, आप लोग रहे सुनाओगा caustic soda, इसको caustic soda भी कहा जाता है, common name क्या हो गया, caustic soda, और chemical name क्या हो गया, sodium hydrofat, इतने चीज़ अन्माई, formula क्या हो गया, LAOH, ना, सबसे important चीज़ बनता कैसा है, हम बात करेंगे method, कि किस method से बनता है, ये जिस method से बनता है, उस method को कहते हैं, chlor, alkali, process, क्या कहते हैं, chlor, alkali, process, ये reaction बेटा बहुत ही ज्यादा important है, हत से ज्यादा important है, chlor मतलब क्या, देखिए, पहले नाम को समझते हैं, फिर हम reaction को करेंगे, chlor मतलब हो गया, chlorin, अलकली आप समझते हैं, अलकली किसको कहते हैं, हम, base को, और process मतलब होती ही method, ये ऐसी method जिसमें chlorine और base बने, और ये नामेज क्या है, बेसी तो है, इसलिए इस method को कहते है, chlor, alkali, process, अब देखिएगा, हम करते क्या हैं, हम इस reaction में करते क्या हैं, हम लेते हैं, NaCl, इस NaCl की reaction करा देते हैं, पानी के साथ, किसके साथ reaction करा देते हैं, पानी के साथ, ये बना देता है, 2 and AOH, plus chlorine, plus hydrogen gas, और इस reaction में हम यूज करते हैं, सबसी इंपोर्टेंट चीज, इस, that is, electricity, और आपने, फर्स चैप्टल में पढ़ रखा है, और रियक्शन, कैमिकल रियक्शन, विचिस करीड आओ, इस क्या हैं उसको, तो इलेक्ट्रोलाइसिस कराएंगे, तो मैंने क्या यूज करनी हैं, यहां पे, इलेक्ट्रिसिटी, once again, I am not saying decomposition, मैं सिव इलेक्ट्रोलाइसिस कह रहा हूं, वो आपने जो पढ़ा था, that was electrolyte decomposition था, यहां पे decomposition नहीं हो रहा, I am not saying that, words को ध्यान से समझेगा, सुनिएगा, हम कराएंगे electrolysis, अब electrolysis मतलब क्या, ठेकिये, यह जो चीज है, पहुत important, इस reaction का हर एक पार्ट पहुत जादा important, यह, यह जो NACL plus 2S2, जब नमक को पाने में घोलते हैं, तो इसको कहते हैं, ब्राइन, सर बोर्ड एक्जाम में पूछा गया है, पता नहीं कितनी बार, बोर्ड एक्जाम यह पूछती, what is ब्राइन, तो आप क्या बोलेंगे, the aqueous solution of NACL, the aqueous solution of NACL is called ब्राइन, जब NACL को आप aqueous solution बनाएंगे, NACL का, तो हम उसको क्या बोलेंगे, उसको हम बोले नेम यह ब्राइन, ब्राइन, इस ब्राइन, अगर एक्जाम में क्या पूछ सकता है, इसका नाम बताओ, sodium hydroxide, common name, caustic soda, तिक, फिर method, कौन सी method से बनता है, ख्लोर अलकली प्रोसिस से, ख्लोर अलकली क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि ख्लोरी है, और अलकली का मतलब होता है, बे राइन, remember one thing, ब्राइन, एक्जाम में कूसता है सिदा-सिदा, what is ब्राइन, तो, अग्जाम में कूछता है, सिदा-सिदा, तो, अक्वास्वास सॉलुशन ऐसं प्रोचेल, इसमें दो इलेक्ट्रोड्स डाले, दो इलेक्ट्रोज डाले, और बाइदा सम्सोर्स अलेक्रिस सबते मैं ने प्यांसे समझना है में इस सॉल्यूशन के अंदर नमक का घोल लिया इसके अंदर जो है वह एने-स है ऐल प्लेस पानी मिला दिया आप सुखको पता पानी में अमक मिल जाता है अधर डीया अब देखिए एक च्छोटा सा प्रीवेश और कॉंसेप्ट लेटे हैं अगर आपको याद है तो बहुत अच्छी बात है और नहीं याद है तो मैं आपको तरीका बता दूंगा याद करने अपने दो टैप की चार्जिस परे दे एक positive एक negative पॉजिटीव क्या बनाता था कि रटायन नेगेटिव क्या बनाता था एनायन मैंने याद करने का तरीका बताया था बहुत मतलब बिल्ली बिल्ली काटेगी तो कहां जाओगे आप इसको ध्यान लगो बस सिर्फ इसको ध्यान रखो किसी जिसको ध्यान मत रखो जब हम इलेक्ट्रोड बनाते हैं तो यह हो जाता उल्टा उल्टा अब मैं यूज करूँगा कैफोर्ड और यह हो गया तुम्हारा अनौड अब आप से पुछ मैंने क्या उल्टा हो जाता है यूज केस में तो यूज किक लूटा बोलिए है उने मतलब करने श्रीक्षा वाक अगले सांब्सक्राइगी वह पताएं बढ़िए जिस आफ्यारेगी वहिदे अगले चैप्टर में फिराएगी में वहाप नहीं बताने वाला महां पर खुद करेंगा मैं बोल दूँगा साब सब कि आप उस वीडियो में देख लीजिए इसलिए मैं भी मैनत कर रहा हूं इस रेक्षन पर एक एक बेसिक फंडामेंटल बता रहा हूं आपको तो समझो कैटायन बनाता है पॉजिटिव एनायन बनाता है पॉजिटिव किसी तरफ भागेगा नेगेटिव कि तरफ नेगेटिव इसकी तरफ भागेगा भॉजिटिव ठिक अब इस चीज को किलियर करेंगे बता सब्सचीं चीजिज ऑघ्वाटकर'. सारी चीजें ड तॉनगे कुछ चीज़ ऐसी है जो मैं भी आपको इस्पेन्해 कर पढ़ेगा मैं उनकी बात कर रहा हूं तो इस वीडियो को देखे हो जो लिटरली पढ़ना चाहता है बट मैं फिल भी आपको बता दूंगा बिटा देखिए जो क्लोरीन होता है यह होता है नॉन मेटर नॉन मेटर इलेक्टर्ण्स को देता है तो इससे कौन सा जाता है नेटीव एक ओर है और एज बनाता है अब मुझे बताईए कलोरीन कहां जाएगी कलोरीन के पास नेगेटीव है तो खरन कव Toby एनोर्ड पे ठीक इस पह Son wrapped avec हमए आगी समझ में हाय Sat prima और बीचमे कौन बच जाएगा एने ओएच यहां रह जाएगा ऐसा जब तक करेंगे जब तक हाइड्रोजन पूरा नहीं निकल जाएगा अब आप सोचों को अपन को कैसे पते हो रहेगा कब करेंगे तो यह वह करेंगे ना आप क्यों सूच रहें मैं आपको हिंच देता हूँ भई पानी खतम तो होगा आप कभी बंदर पे कोई बीकर में पानी रखके भूल गए तो क्या होता है पहले पानी इवोपरेट होगा पानी पूरा जल जाएगा देन यू लप वित ओनली वैसल एक्सेक्टली तो वह चीज होगी अगर यह आपको कि टुम होला इसको बने बनी लगांगा अब यहाँ नोड़ कोने आया ऐन अपय निलिए बने किसको अनोड पे लिए अ ONWR प्र पर निकल गए निकल के क्लोरिन चिक क्या थो निकल गाया थो आपका है अब मैं बात कर रहा हूं इनके यूजेस की विदाउट वेस्टिंग टाइम मैं आपको चीज़े बोल रहा हूं सबसे पहले चीज में इसका यूज बताता है एने वाले हैं कावाइट्स कंपाउंड में वहाँ पे सोडियम यूज भूका तो ध्यान लगिए वहाँ दोसरा दिटर्जंट तो यूज ओगए तीसरा विश्व और डिटर्जंट को पैक भी तो करोगे और पैकिंग हमेशा ध्यान मां प्लास्टिक में पैक नहीं करते हैं आजकर पेपर के बैक्स आ रहे हैं पेपर इस उस इन पेपर इंड़र्जिट्री इस टिक इस उस और अलग अलग लिखिए भई यूव तो मेंग दापॉइंस डिटर्जंट और अलग अलग है बहली दोने भाई हैं तो क्या हुआ जुडबात हो रही है जुडबात वाज़े तो आप डिटर्जंट से भी ना सकते थे और शोप से कप्ड़े दो सकते थे मैं नाने वाले सो क्लोरीन की सबसे पहले क्लोरीन की बात करें को यह क्लोरीन है वेटा आप अब देखा होगा कि यह क्लोरीन से बनता है है कि एक्टैAL ञेंख अपल्समिक दोसरा यूज जो मैं बताने वाला हूं ऑपको कि पीटीवी झी सी पोली विनायर आपने टीवी में आट देखा उगा सुनाए वह पीवीसी से बनते हैं थे पॉलीविनाइल क्लोराइट से तो वहाँ पर भी क्लोरी नहीं होगी तो यह इसी वज़े से आपका फ्रिज क्रीज काम करता है तो यह बहुत जरूरी है इतने यूज काफी है अब बात करता हूँ है टिक एक ऐसाफ फ्यूल काम होता है हर्जन ऐसाफ फ्यूल और यूज होता है वह तो यह चीज ऐसे काम आती है हमारे ठीक अब देखिए इसके बाद हम करेंगे bleaching पर टिख ब्लिजिंग पाउडर करे अब ब्लीजिंग पाउडर में में भी एushing ल॥ हूती है तो में यूसना for the formation of chlorine तो आपको शाली यूज़े बता दिये हार्य layout, here नियूज के बता दिये chlor defend बता दिये cry now moving towards the next bleaching powder सबसे important है ये भी okay now bleaching powder second हमारे पास that is bleaching bleaching powder अब ये क्या है it's a common name bleaching powder देखिए ये common name है इसका bleaching powder इसका जो chemical formula है that is that is calcium oxy chloride देखिए बहुत सिंपल सी ये मतलब calcium ये oxy ये chloride it's calcium oxy chloride ठीक अब इसका जो chemical name मैंने आपको बता लिया calcium oxy chloride common name क्या है bleaching powder अब इसकी method देखते हैं कैसे बनता है अभी मैंने जस्ट बता था आपको chlorine chlorine बता था तो बहुए chlorine में ये बहुत helpful होता है chlorine के formation ही में ये बहुत helpful होता है chlorine का formation था इसके लिए बहुत ही ज्यादा important है अगर chlorine नहीं होती तो ये नहीं बनता कभी भी नहीं हो कौन सा लाइन स्लेक्ड लाइन स्लेक्ड नाइन पर्स चैप्टर में पढ़ चुके हैं आप सब चुक प्लस इसकी reaction हम कराएंगे क्लोरीन के साथ तो यह बना देता है सी ए ओ सी एंड टू प्लस वाटर कैलिश्यम ऑक्सी क्लोराइट के साथ यह बना देता है वाटर और यह है हमारा में कंपाउंड अब आप सुचों को पानी का पानी तो इवो प्रेशन से उड़ जाएगा उड़ागो अपन को यह कंपा यह बना है तो यूज भी होगा नाम में आगे ब्लीचिंग ब्लीच कर आते हैं लोग कपड़ों की ब्लीच होती है एक्जैक्ली प्लीचिंग कॉटल टेक्स्टाइल इंडस्ट्री में यूज होता इसका कपड़ों को ब्लीच करने के काम आता है सबसे इंपॉर्टन चीज ब्लीचिंग पाऊड़ों दूश्रा सबसे इंपॉर्टन प्इकूर्षी में यूज होता है तो ब्लीचिंग करने के काम भी आता है तो आपको इतनी चीज संवाई कि bleaching powder क्या होता है इसके uses क्या है दोनों ही चीज बहुत ज्यादा important है exams के लिए अब हम बढ़ते हैं अपने next topic के तरफ that is sodium hydrogen carbonate it means baking soda okay आपने already देखा है अभी कि sodium hard oxide का formation कैसे होता है bleaching powder का formation कैसे होता है आपने देखा कि बहुत ही जादा important है ठीक है अब हम discuss कर रहे हैं that is baking baking soda baking soda अभी baking soda क्या है नाम से ही clear है baking मतलब it is used for the purpose of baking baking soda क्या है यह specially baking के लिए काम आएगा इसका जो formula है that is sodium hydrogen carbonate देखीगा sodium hydrogen carbonate chemical name क्या हो गया sodium यह फिर क्या है hydrogen यह क्या दिख रहा है आपको carbonate तो इसको हम कहते है sodium hydrogen carbonate common name क्या हो गया baking soda नाव देखते हैं इसकी method of preparation ठीक है कि prepare कैसे किया जाता है तो method देखते हैं हम लोग तो सबसे पहली चीज़ यह इसमें यूज होता है brine solution आपको पता है ना brine क्या होता है brine में आप co2 pass करते हैं प्लस ammonia डालते हैं तो यह बना देता है आपका NH4Cl मतलब ammonium chloride प्लस आपका जो compound है NaHCO3 यह है आपका baking soda ध्याल से देखिए अपने यह है ammonium chloride यह आपका जो compound बना है that is called baking soda क्योंकि baking में बहुत काम आता है बहुत ही जादा काम आता है baking soda अब baking soda की कुछ बात करते हैं हम लोग यहां से इंपोर्टेंट क्यों है पहलं दीख लिए इस ब्राइन को भी ब्राइन को मतलब मैं आपको क्या बता था वही एने सील में क्या मिक्स किया जाता है पानी मतलब इसकी जगे आपके लिखेंगे ब्राइन की जगे यह भी लिख सकते हैं अगर आपसे बोले फॉर्मेशन आफ बेकिंग सोडा तो यह रही अब यहां पर देखिए इस प्रॉसिस को कहा जाता है सॉलवे प्रॉसिस सॉलवे प्रॉसिस कहता है हमारा इंपॉर्टिंट कंपाॉंड है आपने उसको उठाया वहां से अगे यू हीट आप मैंने क्या बोला यह बेकिंग में यूज होता है अब बेकिंग में कैसे होता देखिए बेकरी बेक मतलब बेकर बोलते हैं वह उत्यान होती है इस जो हुदा है जैसे इसको हीट करते हैं जैसे इसको हीट करते हैं तो यह क्या होता है देखिए यह बनाता है आपने केक में दिखा होगा एक sponginess होती है फूल सा जाता है यहां पर यह गया सा कौन रश्पॉंसिबल है सी यूट आई यूप आपको इतनी चीज़ता में अब यहां से देखिए इससे हमें यह वाला compound मिला इसकाल sodium carbonate इसकाल sodium carbonate अब यह sodium carbonate और popular वह क्यों है इसकी हल्प से हम एक और reaction करवा सकते हैं और बना सकते हैं हमारा new compound देखना यह new compound इससे ही आएगा that is called baking यह washing soda washing soda अब देखिए वाशिंग से नहां दखिए आपको confused नहीं होना मैं बहुत sympathy terms बता रहा हूं आपको विच्छ वाल्प या लाट इस देखिएगा यह compound आपने एने टू इसके साथ करना कुछ नहीं है washing में कौन सी washing मतलब दोना दोने के सबसे जबूरी चीज क्या है सर्फ साबूर नहीं होगा तो भी कपड़े दो सकते हैं बहुत अच्छे से दूले नहीं दोने सर्फ नहीं होगा फिर भी दोन सकते हैं important thing is water तो आप washing soda के लिए कितने molecules पानी के डाल देंगे 10s2o देखेगा 10 molecules डाल दें पानी के यह सीधा सीधा क्या करता है 10 molecules इसके साथ attach हो जाते हैं यह बना देते हैं na2 co3 10s2o this is called washing soda इसका formula क्या बन गया na2 co3 dot here i am using dot because 10 molecules add हो गया है 10s2o तो washing soda का formula क्या है पानी से याद रखे पानी के molecules इसमें जादा है so what you have to write sodium carbonate 10.s2o इतनी बात समने आ गई अब देखिए इसका chemical ने sodium carbonate 10 से डेका हाइड है तो यहां पर यह compound बहुत ही जाद है इसकी बात करें तो बेकरी में यूज हो रहा है बेकिंग में यूज हो रहा है और अगर नोटीस करें आप तो इसकी हल्ट से कौन बन रहा है आप यह दिख सकते हैं यह ज़ली काम वाशिंग है मतलब कप्रे धोने की काम आएगा और हर इंडस्टीस में काम है दोने का तो यह महां यूज होता है कोटर इंडस्टीस में यूज होता है अभी हाड वाटर की हाडनेस को रिमूव करता है अभी हाड वाटर क्या होता है मैं छोटा सा थोटा सा कॉंसेट बता देता हूँ hard water वो होता है जिसके अंदर magnesium और calcium के ions होता है अगर मैं simple सी language में बोलूं तो hard water क्या है hard water नाले का पानी है गंदा पानी hard water है चिक हम इसको next chapter में पढ़ेंगे कावविंस compound में देखेंगे उसको so don't worry about that ऐसी ऐसी terms आएंगी जो बिल्कुल आपके लिए नहीं होंगी बट करना क्या you have to keep patience क्योंकि होगा क्या उस concept का लेना देना उससे कुछ है निए बस वो डम आ गई तो आप समझ लेजिए उसको अपने next time देख लेंगे कोई इश्व नहीं है लेकिन डिटेल में होगा हां बोर एक्जाम में जाब बैठने जाएंगे तो आपको एक परसेंट कॉंसेट भी नहीं रेगा इसकी गैरेंटी मेरी है तो यह समय है बहुत ही important बिटा एक्जाम में यह आता है सिधा सिधा अगर आपसे बोले यह बनाओ तो भैं यह दोनों जरूरी है अगर आपसे बोले कि इसका formation बताओ sodium तो यहां पर आपको इतनी चीज सन में अच्छे से कोई कंफूजन तो है नहीं अब मैं बात करता हूं सबसे इंपोर्टेंट जो लास्ट कंपाउंड हमारे पस बसता है यहां पर आपको करना कुछ नहीं आपको ध्यान से चीजों को समझना रटना मत रटोगे भूल जाओगे समझोगे एक्जाम तक उसको लेके जाओगे आब मैं बात करहां पूब कि इसको हम बूलते हैं यह अब यह POP है, अब इस POP का जो फॉर्मला बनता है, वो फॉर्मला बनता है C A S O 4 dot half H 2 O This is the formula for POP, अब मैं इसका formation देखता हूँ, मैं चीज़ा आपको समझाऊंगा, आपको अच्छे से समझना है पहले उसका common name क्या हो गया, common name हो गया plaster of Paris, इसको इसी नाम से जाना जाता है इंडिया में और chemical name, देखिए calcium sulphate half, जिस circle का, आधा circle क्या गिलाता है, हमी यह क्या है, हमी और इसको क्या गिता है, हाइड़ेटेड, तो calcium sulphate, हमी हाइड़ेटेड, इसलिए इसको हमी बोलता है, हमी, हमी स्वेर 3D याद करिया, हमी स्वेर बोलता है, आधे को, तो हमी का मतलब हाफ से है, तो डोंट वर्य अबाट पर्टिकुलर वर्ट, इस हमी स्टैंड फॉर, हाफ मॉलेक्यूल आफ वाटर, अब इसका formation हम देखते है, मैं जिप्सम का formation क इसको कनवर्स करके अपन पी ओपी फॉर्म कर देंगे, ठीक है, मैं देख रहा हूं कैल्सियम सल्फिक, यह है पी ओपी, डॉर्ट हाफ एस टू, देखिएगा, बहुत सिंपल रेक्षन है, यह है पी इसमें जैसे ही मैं, वान एंड हाफ मॉलेक्यूस ओफ वाटर एड करता तो होता क्या है, देखिए, वान एंड हाफ मतलब 1.5 यह हो गया, और 0.5 यह हो गया, 1.5 प्लस 0.5 कितने हो गया बिटा, यह बना देता है, C-A-S-O-4-2-H-2-O, भाई, देख, प्लस आधा, इक्वलस टू दो, तो मैंने दो, इसको हम बोलते हैं, जिप सम, क्या बोलते हैं जिप सम, this compound is considered to be a जिप सम, यह कहलाता है आपका जिप सम, तो आयूप आपको जिप सम सम आए कि जिप सम क्या होता है, आपको समझना है क्या होता है, क्या होता है, अगर आप से कोई बोले भाई, इसका formation बताओ, तो इस reaction को क्या करतो, उल्टी, यह दिखिए, यह जिप सम, breakdown करवाती जिए, यह बना देगा, C is SO4, dot half S2, plus one and half molecules of water, यह जो पार्ट है बेटा, MCQ में पूछा गया है, बोर्ड एक्जाम में, कि कितने molecules water रखे चाहिए होते हैं, NTS की एक्जाम में भी पूछा गया है, तो one and half, तो one and half को fraction में करिए solve, two ones are two, it's three by two, and three by two is nothing but one point five, यह बोलो, यह बोलो चाहिए यह बोलो, सब सेम है, तो option में answer जो था, that was three by two, ना तो one point five दिया था, ना तो यह दिया, ठीक है, मुहाँ पे option था half, two, three, one by two, three by two, समझ रहे हैं, बच्चे confused, क्योंकि भाई ले बोला, one by two यह सब्सक्राद है, नीन में उठा के पुछता है क्या, हाँ यह होता है जिप्सम, यह होता है P.O.P., वो बता सकता है इसे वे, तो यह है आपका कौन, यह है आपका plaster of Paris, यह तो खेर जित्सम है, इससे बनता है plaster of Paris, टीक, अब यह plaster of Paris, नाम में ही याद करी plaster, जो आपका जब fracture ह होता है bones वगेरा, तो जो plaster चड़ता हूँ, यही plaster है, ठीक है, cement में अक्सर मिक्स किया जाता है gypsum, to make it more hot, आपने देखा होगा जब RCC की road बनती है, तो cement use होती है उदर, तो उदर इसका mixture करवाया जाता है, अब आपने यह भी notice किया होगा, कि उस road को बनने के बाद कुप प पिला जाता है, पानी क्यों पिला जाना देखा है आप, जितना जादा पानी मिला पिलाओ गया आप उसको, उसकी hardness और बढ़ेगी, उसको continuous गीला रखते है, आपने देखा हो बोरी बगेर से इसको ढखके रखते हैं, continuous पानी दिया जाता है, इसलिए, तो यह चीज़े होती दूसरा यूज़ क्या है, स्टेचू होते हैं, बिल्कुल, इस जूज़ फ़र फर्मिशन ऑफ स्टेचू, पर मेकिं स्टेचू और टॉइस, तीसरा यूज़ इसका, घर पे P.O.P. होती है, रूम डेकोरेशन, रूम डेकोरेशन में भी P.O.P. यूज़ होता है, तो इस प वीडियो आपके लिए बहुत ही जादा इंपॉर्टेंट होने वाली बेटा सारी रियक्शन को एक बार फिर पढ़ना हो सके तो जितनी बार देखना क्योंकि यहां से कोश्चन 110 परसेंट आएगा मेरा कमिटमेंट है आपसे अगर आपको कोई चीज नहीं सवन में आई है तो आप वीडियो को बार बार देखो मैंने कुछ भी इसमें आपको प्रॉपर ली नहीं बताया गया लेकिन मैंने एक एक फॉर्मेशन बताया है एक एक कमपाउंड बता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड प्लीज वन मोर थिंग लाइक में तुछा कंजूसी मत करो या आप लाइक करेंगे तो हमें भी अच्छा लगा कि आप लोग को चीज़े पसंद आ रही है एंड प्लीज डू कमेंट एंड इस स्टे करेक्टिड थाइंक है एंड है एंड लगा जैने कि अ